Hello everyone, welcome again in MPG के लाइव क्लास। आप सभी लोग फिर से जुड़े मेरे इस लाइव क्लास के साथ में। आज के MPGK की लाइव क्लास में हम Academies और Universities के ऊपर फिर से क्लास चालू करेंगे। और जैसे कि मैंने कल भी आपको बताया था, जितने भी विद्यार्थी जुड़े थे, कि मेरी लाइव क्लास के दो थंब रूल हैं। पहला तो मैं पाँच मिनट तक हम वेट करेंगे सभी व्यूअर्स का जो भी मेरी लाइव क्लास के साथ में जुड़ेंगे। Then उसके बाद में मिनिमम फिफ्टी व्यूअर्स होना चाहिए लाइव क्लास में, then I will start that live class. तो आप मेरे इस लिंक को अपने सभी ग्रुप्स में शेयर कर दें, जिसमें कि मैं Madhya Pradesh के Academies और Universities के बारे में आपको पूरा Madhya Pradesh के मैप के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन करूंगा, कहां पर कौन-कौन सी Universities और Academies खोली गई हैं। तो फटाफट मेरे लाइव क्लास के इस लिंक को शेयर कर दें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स जुड़ सकें। मिनिमम फिफ्टी व्यूअर्स की रिक्वायरमेंट है मेरे को for starting live class. Share share कीजिए फटाफट मेरे लाइव क्लास के लिंक को अपने ग्रुप में, जिससे कि अन्य भी इसमें जुड़ पाएँ। और जो भी नए व्यूअर्स मेरे इस स्टडी Concept चैनल के साथ में जुड़ रहे हैं, उनसे मैं कहना चाहूँगा कि सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में मेरा study concept channel. Madhya Pradesh GK के साथ साथ और भी अदर क्लासेस में लगातार ले रहा हूँ और वीडियोस भी अपलोड होते हैं, जिसमें MP का पूरा का पूरा ज्योग्राफी, MP का इतिहास, MP का static gk, उन सभी पर पूरी जानकारी मेरे स्टडी Concept चैनल पर आपको मिलेगी। तो फटाफट मेरे इस लाइव क्लास के साथ में आप जुड़ें और लाइव क्लास के लिंक को आप शेयर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर जुड़ पाएँ। और मिनिमम फिफ्टी व्यूअर्स मेरे को चाहिए। जब तक आप मेरे पार्टनर चैनल का एक वीडियोस जो मैंने अभी अपलोड किया है उसको आप देखें, फिर स्टार्ट करते हैं इसको। अब मैं आपको बताना चाहता हूं Unacademy के फ्री प्लान्स के बारे में। अभी अभी Unacademy ने फर्स्ट ऑफ दिसंबर को ये फ्री प्लान लॉन्च किया है। जितने भी विद्यार्थी हैं जो कि MPPSC और Vyapam के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही प्यारा और सुनहरा मौका है Unacademy पर पढ़ाई करने का, जिसमें कि फ्री प्लान्स के तहत आप पूरी पढ़ाई कर सकते हैं। Unacademy which is one of the most trusted education app, जिसके द्वारा आप Vyapam और MPPSC की तैयारी कर सकते हैं। और बहुत ही प्यारा फ्री प्लान इन्होंने ये लॉन्च किया है।
इस फ्री प्लान्स में क्या-क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहले तो 500 plus free live classes per week, हर वीक आपको 500 से अधिक फ्री लाइव क्लास इसमें मिलेगी with live doubt clearing session. इसमें कि आपको लाइव जितने भी डाउट्स होंगे आपके वो आपको यहाँ पर क्लियर होंगे, ठीक है ना। And notes by the MPPS MP top educator, ठीक है ना। Madhya Pradesh के जो टॉप एडुकेटर्स हैं Unacademy से जुड़े हुए, वो आपको सारे नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही साथ आपको daily and weekly free live mock test followed by the paper analysis session, ठीक है। आपको डेली और वीकली जो लाइव मॉक टेस्ट हैं वो भी आपको प्रोवाइड कराएगा Unacademy, जो कि टॉप एडुकेटर्स द्वारा इसके पूरे पेपर का एनालिसिस भी होगा, ठीक है ना। Covering four different type of exam, इसमें Madhya Pradesh Vyapam के द्वारा और MPPSC के जो एग्जाम्स होते हैं उन सभी एग्जाम्स को यहाँ पर कवर कर रहे हैं। कौन कौन से? MPPSC prelims, MP police constable, MP SI, MP jail प्रहरी, ये सारे एग्जाम्स यहाँ पर आपके कवर हो रहे हैं, ठीक, ठीक है। और साथ ही साथ में free live quiz, live, live जो क्विज है जिसमें कि 20,000 से भी ज़्यादा जो क्वेश्चंस हैं वो सब इसमें सभी सब्जेक्ट्स के इसमें कवर हो रहे हैं। और साथ ही साथ आपको अलग से एक T20 series भी चालू कर रहे हैं जिसमें कि 20 क्वेश्चंस होंगे जो कि 20 मिनट के लिए आपको यहाँ पर फ्रॉम मंडे टू सैटरडे, ठीक है ना, 8 PM followed by the paper analysis session, यानी कि जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पर होंगे उन सभी क्वेश्चंस के यहाँ पर पेपर एनालिसिस भी होगा जो कि 8 बजे से स्टार्ट होगा paper analysis by the top educators. साथ ही साथ में स्पेशल इवेंट्स और बहुत ही बहुत कुछ आपको यहाँ पर सीखने को मिलेगा और भी अलग जो एग्जाम्स के सेशन है वो भी यहाँ पर कंडक्ट कराए जाएंगे। आपको फ्री लाइव क्लासेस ज्वाइन करने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले तो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा Unacademy लर्नर ऐप, ठीक है ना। एंड्रॉयड जो मोबाइल है आपके पास में, वहाँ पर प्ले स्टोर से सबसे पहले फ्री लर्नर ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा और फिर उसमें आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा MPPSC या फिर Vyapam. MPPSC Vyapam उसमें सेलेक्ट करना पड़ेगा जब वो इंस्टॉल हो जाता है। देन उसके बाद में आपको जो भी लर्नर है जो फ्री क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है, फ्री नोट्स लेना चाहता है, तो सबसे पहले आपको HARDYALKUSHWAHA ये रेफरल कोड आपको डालना पड़ेगा, तभी आप जितने भी फ्री प्रोडक्ट्स हैं वो आप एक्सेस कर पाएंगे। कुछ इस तरीके से मोबाइल पर फॉर्मेट आएगा यहाँ पे कि आपको फ्री जो एक्सेस का रेफरल कोड है HARDYALKUSHWAHA ये आपको डालना पड़ेगा। अच्छा, इसमें जो स्पेलिंग है इसमें बिल्कुल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। H A R D Y A L K U S H W A H A, जिस तरीके की स्पेलिंग दी हुई है वो पूरा फॉर्मेट आपको यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। Then you will unlock that free products.
जैसे ही आप एंटर करेंगे you will access all the free product. After entering your, uh, that code, जो रेफरल कोड है वो आप जैसे ही कोड एंटर करेंगे आपको सारे फ्री जो प्रोडक्ट हैं उसके लिए एक्सेस मिल जाएगा। साथ ही साथ आप Unacademy का subscription भी ले सकते हैं अगर आपको उसको लेना है पूरी तरीके से, क्योंकि जो subscription प्लास, प्ला, प्लान है प्लस वाला Unacademy का, उसमें और एक्स्ट्रा फीचर्स आपको मिलेंगे, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको अलग-अलग यहाँ पर कोर्सेस हैं, एक महीने का भी है, तीन महीने का भी है, प्लस सिक्स मंथ का भी है, ट्वेल्थ मंथ का भी है और ट्वेंटी फोर्थ मंथ का भी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्लान है उस प्लान में आपके ऑफ भी हैं यहाँ पर, ठीक है ना। जैसे कि टेन परसेंट ऑफ भी है यहाँ पर, seventeen percent off, twenty five percent off, ठीक है ना। और आगे चलें तो आपको फिफ्टी फोर परसेंट ऑफ और sixty seven percent off twenty four months के लिए आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे भी आपको अगर वो रेफरल कोड आप डालेंगे जो कि, अ, स्टार्टिंग में मैंने बताया HARDYALKUSHWAHA, then you will get ten percent discount of the admission fees. यहाँ पे भी आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो आप subscription में भी टेन परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पर पा सकते हैं। तो ये है one of the most very good features, uh, in Unacademy for the free live classes, even in the plus subscription also, ठीक है ना। इसमें भी आपको पूरा का पूरा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, साथ ही साथ में आपको जो Free Live Classes हैं वो भी आप ले सकते हैं। तो ये पूरी की पूरा डिटेल मैंने आपको बताया, इसका आप भरपूर उपयोग कीजिए और Madhya Pradesh की MPPSC, MPPSC और Vyapam के जितने भी एग्जाम हैं उन सभी को आप यहाँ से क्रैक कर सकते हैं। तो लेट्स क्रैक इट। तो चलिए शुरू करते हैं हम Madhya Pradesh की ये लाइव क्लास जिसपे कि मैंने टॉपिक लिया है एकेडमी एंड यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मिनिमम फिफ्टी व्यूअर्स चाहिए, इसमें फिफ्टी लाइव व्यूअर्स मेरे को चाहिए। तो आप सभी मेरे को एक बार यस कमेंट करके लिखते हैं, जितने भी विद्यार्थी यहाँ पर जुड़े हुए हैं मेरी लाइव क्लास के साथ में Madhya Pradesh GK. Then I will start Madhya Pradesh academies and universities detail. Okay, फटाफट जुड़ें, फटाफट मेरे को यस लिख के भेजें। अभी ट्वेंटी थ्री व्यूअर्स हो चुके हैं मेरे साथ में, ट्वेंटी थ्री कंप्लीट हो चुके हैं। चलिए ट्वेंटी नाइन हो गए हैं। ओके, वेरी गुड। लेकिन यस कमेंट नहीं आ रहा, यस कमेंट कीजिए मेरे को फटाफट। जितने भी व्यूअर्स जुड़े हैं सब यस कमेंट करें।
जो भी मेरी लाइव क्लास को देख रहा है वो एक बार यस कमेंट करके भेज दे मेरे को, यस लिख दे कमेंट बॉक्स में, फटाफट यस कमेंट लिखकर मेरे को भेज दें। चलिए स्टार्ट करते हैं हम Madhya Pradesh की लाइव क्लास। अभी टोटल 34 हो गए हैं, खैर कोई बात नहीं, आप कल से फिर आप जुड़ जाइएगा। कल आप ध्यान रखिएगा कि मैक्सिमम जितने भी व्यूअर्स हैं उन सभी के साथ में आप इस लिंक को शेयर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स मेरी क्लास के साथ में जुड़ पाएँ, ठीक है ना। Madhya Pradesh की Academies और यूनिवर्सिटी के बारे में हम according to the map, Madhya Pradesh की मैप के अकॉर्डिंग हम उसको आगे बढ़ाएंगे। ये है Madhya Pradesh का पूरा मानचित्र, अपना प्यारा Madhya Pradesh. और इसमें मैं आपको बताऊंगा Madhya Pradesh में मेन Academies, ठीक है ना। सबसे पहले तो प्रमुख Academies सबसे अधिक जो हैं वो भोपाल में ही स्थापित की गई हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले अपन Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल, ठीक है ना, भोपाल जिसको कि 1956 में राजधानी बनाया गया। उसके बाद में ये सबसे पहले जब राजधानी थी उस समय ये शहर सीहोर, सीहोर की ये तहसील हुआ करती थी, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, सीहोर की तहसील थी। फिर उसके बाद में 1972 में इसको अलग से नया जिला घोषित किया गया, अलग से जिला बनाया गया, फिर ये Madhya Pradesh का अलग जिला बना था, ठीक है। तो Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल में टोटल अभी कितनी एकेडमी है? टोटल बारह, बारह एकेडमी यहाँ पर स्थापित हैं। कौन-कौन सी हैं? Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल, मानचित्र में आपको बता रहा हूँ, एक फ्लावर पॉट की तरह दिखने वाला ये एक आकार, ये है Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल। बहुत ही छोटा, छोटे क्षेत्र में छोटा एरिया है इसका कंपैरेटिवली अदर स्टेट्स, ठीक है। और सबसे पहले चलते हैं पहली एकेडमी में। सारे विद्यार्थी जो भी नए जुड़े हैं उन सभी से कहना चाहूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, और क्लास को लाइक करते हुए जरूर जाएं, ठीक है ना, लाइक करते हुए चलें। चलिए, पहली एकेडमी है Madhya Pradesh की एमपी, Madhya Pradesh की मध्य प्रदेश कला परिषद, ठीक है, मध्य प्रदेश कला परिषद, Madhya Pradesh कला परिषद। ये कहाँ पर है? ये है भी, यह है भोपाल में। तो जितनी भी मैं अभी भोपाल में स्थापित, भोपाल में सिचुएटेड जो एकेडमी है उनके बारे में बताऊंगा। और इसकी जो स्थापना हुई थी ये कब शुरू हुई थी? 1952 में। 1952 में इसकी शुरुआत की गई थी। दूसरी जो है वो है Madhya Pradesh साहित्य परिषद, ठीक है ना। अकेडमी के बारे में क्वेश्चन जरूर बनते हैं, इसलिए आपको इसको याद जरूर करना है। और कब ये शुरू हुई उसका वर्ष भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो Madhya Pradesh साहित्य, Madhya Pradesh साहित्य परिषद, ठीक है। एक को मैं यहाँ पे लिखूंगा, ये भी भोपाल में है और इसकी शुरुआत हुई थी 1954 में, ठीक है। उसके बाद में है अगली Madhya Pradesh में भोपाल में स्थित जो एकेडमी है या फिर इसको बोलते हैं संग्रहालय, ठीक है ना। इन सभी के बारे में इसमें जानकारी मैं आपको दूंगा। इसको भी आप यही कह सकते हैं कि इसमें पूरी की पूरी डिटेल्स में म्यूजियम है और सारा जो प्रीवियस हिस्ट्री में जो स्टैचू वगैरह मिली हैं वो यहाँ पर आपको मिलेंगे और सारे जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनके बारे में जानकारी यहाँ पर मिलती है। और इसका नाम है पुरातत्व, पुरातत्व एवं अभिलेखागार, अभिलेखागार संग्रहालय, म्यूजियम है ये, ठीक है ना। इसको आपको संग्रहालय, ठीक है। इसकी शुरुआत हुई थी 1956 में, ये भी भोपाल में है। 1956 में इसको शुरू किया गया था, ठीक है ना। ये आपको ऐसे ही याद रखना है। चौथा जो है इसको थोड़ा सा पतला कर लेते हैं, काफ़ी मोटा है ये, काफ़ी थिक लिख रहा है, रेड में करते हैं इसको। अगली जो है वह है Madhya Pradesh Hindi academy, Madhya Pradesh Hindi academy, ठीक है। इसकी शुरुआत हुई थी 1969, ये भी भोपाल में ही है, और 1969 में, 1969 में इसकी शुरुआत की गई थी। पांचवी है Madhya Pradesh उर्दू, ठीक है ना, हिंदी और उर्दू, MP Hindi and Urdu academy, ये भी भोपाल में है और इसकी शुरुआत हुई थी 1976 में। ये डेट जरूर याद रखना है कि किस सन में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। और सारे विद्यार्थी एक बार यस कमेंट जरूर कर दें, ठीक है। अगला जो है, अगली एकेडमी है वह है उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत अकेडमी, ठीक है, इन सबका ये हेडक्वार्टर है, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर ये जो है इन सभी के हेडक्वार्टर्स यहाँ पर स्थित हैं, ठीक है, क्योंकि Madhya Pradesh की ये राजधानी है तो जितनी भी एकेडमी है उन सभी के हेडक्वार्टर्स Madhya Pradesh की राजधानी में स्थित हैं, ठीक है, क्लियर है। अगली है एकेडमी जिनको, जिसकी मुख्यालय पूरे भोपाल में है, और बाकी इसकी एकेडमी कहाँ पर स्थापित की गई है वो भी जिले में आपको बताऊंगा। इसकी जो मुख्यालय है सभी भोपाल में है, ठीक है ना, लिखते जाऊंगा और इनकी इन ये स्थापना कहाँ हुई है वो मैं बताऊंगा। अगले हैं उस्ताद अलाउद्दीन खां, अलाउद्दीन खां एकेडमी, यह है कहाँ पर? मैहर में, मैहर में है ये। और इस, और इसकी शुरुआत की गई, ये शुरुआत हुई थी उस्ताद अलाउद्दीन खां एकेडमी की 1979 में। मैहर, यहाँ पे कि उस्ताद अलाउद्दीन खां जो थे वो वहाँ के, वहीं पे उनका जन्म हुआ था, और मैहर को Madhya Pradesh की संगीत की राजधानी भी कहते हैं, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो भोपाल में है। और ये इसकी एकेडमी कहाँ पर है? मैहर। मैहर कहाँ पर है ये? ये है सतना में, ठीक है, सतना में स्थित है। क्लियर है? चलिए अब इसमें मैं यहाँ बताता हूँ, सतना ये यहाँ पर, यहाँ पर है ये मैहर, और मैहर में ही एक धार्मिक स्थल है माता शारदा, शारदा माता का मंदिर है यहाँ पर। और उस्ताद अलाउद्दीन खां शारदा माता के परम भक्त भी थे और उनकी पूजा अर्चना भी करते थे, ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अगली एकेडमी है कालिदास एकेडमी, ये कहाँ पर है स्थित? उज्जैन में है। काली, कालिदास एकेडमी ये उज्जैन में है, और इसकी स्थापना हुई थी कब? 1977 में। 1977 में इसकी स्थापना उज्जैन में की गई थी। कालिदास जी का जन्म स्थान है उज्जैन, और ये चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त जो द्वितीय हैं उनके शासनकाल में ये नवरत्नों में से एक थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने उज्जैन को अपनी राजधानी बनाया था, अवंती, ठीक है ना, जिसको कि पुराना नाम इतिहास में नाम इसका अवंती है, और इसको राजधानी बनाकर यहाँ पर राजा विक्रमादित्य की उपाधि इन्होंने यहाँ पर ग्रहण की थी और उन्हीं के शासनकाल में ये नवरत्नों में से एक महाकवि कालिदास रहे हैं, ठीक है ना। तो इन्हीं की एकेडमी यहाँ पर स्थापित की गई है 1977 में और इसका हेडक्वार्टर्स भोपाल में है। जो जितने भी एकेडमी हैं उन सभी के हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? भोपाल में स्थित हैं, ठीक है। अगली एकेडमी है अल्लामा इकबाल अदबी अकादमी, ठीक है, अल्लामा इकबाल अदबी, यहाँ लिखना चाहूंगा मैं, अल्लामा इकबाल अदबी एकेडमी, ठीक है ना। इसकी शुरुआत हुई थी 1984 में और इसका हेडक्वार्टर है भोपाल में। 1984 में हुई थी और ये भी भोपाल में ही इसकी ये एकेडमी भी है और हेडक्वार्टर्स भी भोपाल में है, ठीक है। अगली एकेडमी इसी के नीचे लिखूंगा, वो है तुलसी एकेडमी। तुलसी एकेडमी, ठीक है, ये भी कहाँ है? भोपाल में है ये, और इसकी शुरुआत हुई थी 1987 में। 1987 में इसकी शुरुआत हुई थी और ये भोपाल में ही स्थित है, ठीक है। अगली है संस्कृत, Madhya Pradesh संस्कृत एकेडमी, Madhya Pradesh की संस्कृत जो एकेडमी है इसकी स्थापना भोपाल में हुई थी और इसकी शुरुआत हुई थी 1985 में। 1985 में इसकी शुरुआत की गई थी। जी स्मृति जी, मैं बिल्कुल डेली क्लास लूंगा, लेकिन मेरे को कम से कम 50 व्यूअर्स की रिक्वायरमेंट रहती है और आज थोड़े से व्यूअर्स बढ़ गए हैं, that's why I am starting. कल मैंने यही मैंने कमेंट किया था और आपने भी बोला था यस डेफिनेटली, तो आप आ जाइए, बहुत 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 शुक्रिया। और आपके जितने भी ग्रुप में जो भी व्यूअर्स हैं उनको आप मेरे इस लाइव क्लास का लिंक शेयर किया कीजिए, जिससे कि वो भी मेरी लाइव क्लास से जुड़ें। Thank you. चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, तो अगली एकेडमी है सिंधी, सिंधी एकेडमी। इसको मैं साफ कर देता हूं, यहीं पे मैं आगे बताऊंगा आपको। सिंधी एकेडमी की शुरुआत हुई थी 1956 में और इसकी स्थापना की गई थी भोपाल में ही, ठीक है ना। सिंधी समुदाय ने इसकी शुरुआत की थी और इसकी स्थापना भोपाल में ही की गई नाइनटीन फिफ्टी, 1983 में। 1956 में तो भोपाल की स्थापना की गई थी, थोड़ा सा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और इसकी स्थापना हुई थी 1983 में। मैं लिखूंगा अभी, तब आपको और ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। तो अगली एकेडमी कौन सी है? अगली एकेडमी है सिंधी एकेडमी, सिंधी अकादमी या फिर एकेडमी। ये 1983 में भोपाल में, भोपाल में ही इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। ये क्लियर हो गया। अब कुछ जो स्पोर्ट्स एकेडमी शुरू हुई हैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो ये सारी जितनी भी एकेडमी है इनके बारे में मैंने आपको बताया, जो कि विभिन्न संस्थानों के द्वारा शुरू की गई। हिंदी ग्रंथ अकेडमी हुई, उर्दू एकेडमी हुई और संगीत अकेडमी जो कि मैहर में उस्ताद अलाउद्दीन खां, इसकी शुरुआत की गई थी। अब मैं बताता हूँ कुछ स्पोर्ट्स एकेडमी के बारे में, जिसके बारे में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा साफ कर लेते हैं। क्लास अगर आपको पसंद आ रही है तो आप एक बार लाइक बटन जरूर दबा दें, लाइक जरूर कर दें और शेयर करें अपने सभी व्यूअर्स को जो कि इसको देखना चाहते हैं, लाइव क्लास मेरी ज्वाइन करना चाहते हैं और Madhya Pradesh GK पढ़ना चाहते हैं स्टडी Concept चैनल मेरे द्वारा। Madhya Pradesh का मैक्सिमम टॉपिक मैंने वीडियो के द्वारा कंप्लीट कर दिया है, वहाँ से भी आप पूरा का पूरा Madhya Pradesh का static gk कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं खेल संस्थाएं, हिंदी में बोलते हैं इनको खेल संस्थाएं।
खेल संस्थाएं या फिर स्पोर्ट्स एकेडमी बोलते हैं, स्पोर्ट्स एकेडमी, ठीक है। तो सबसे पहली एकेडमी, ठीक है ना, इसका नाम है खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग, ठीक है ना। ये मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है, खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग, ये भोपाल में ही है, ठीक है ना, ये भोपाल में ही है। और इसकी शुरुआत हुई थी 1975 में, ठीक है, 1975 में इसकी शुरुआत हुई थी। दूसरी जो है वो है, सबसे पहले शुरुआत हुई थी पारसी क्रिकेट क्लब की, ठीक है ना, जिसको कि बाद में Madhya Pradesh क्रिकेट क्लब का नाम दिया गया, ठीक है ना। सेकंड, कई बार ये पूछ लिया जाता है कि Madhya Pradesh की क्रिकेट क्लब का पुराना नाम क्या था, तो पारसी क्रिकेट क्लब, ठीक है, पारसी क्रिकेट क्लब के नाम से इसकी शुरुआत हुई थी और ये हुई थी इंदौर में। ये आपको याद होना चाहिए, इंदौर में हुई थी। और ये हुई थी बहुत पहले जब अंग्रेजों का शासन था, 1890 में इसकी शुरुआत की गई थी। 1890 में पारसी क्रिकेट क्लब के नाम से ये चालू हुआ था और अभी इसका परिवर्तित नाम जो है वो है Madhya Pradesh cricket club, Madhya Pradesh cricket club, ठीक है ना, इसका परिवर्तित नाम कर दिया गया है ये, ठीक है ना। पहले ही इसका नाम जो था वो था पारसी क्रिकेट क्लब, ठीक है। इसमें कोई डाउट तो नहीं है आपको? कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं अगर कोई भी डाउट हो इसमें। अगली जो एकेडमी है वो है Madhya Pradesh की बैडमिंटन, बैडमिंटन एसोसिएशन, ठीक है, Madhya Pradesh की बैडमिंटन एसोसिएशन। और इसकी स्थापना अभी जो इसका हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? इंदौर में है। लेकिन इसकी शुरुआत शुरू में सबसे पहले कहाँ की गई थी? सबसे पहले शुरू हुई थी ये जबलपुर में, ठीक है। क्या नाम है? Madhya Pradesh badminton, badminton association, एसोसिएशन, ठीक है ना। इसकी स्थापना हुई थी 1946 में और ये हुई थी जबलपुर में। जबलपुर में इसकी शुरुआत हुई थी 1946 में। उसके बाद में ये Madhya Pradesh बैडमिंटन एसोसिएशन इसको शिफ्ट किया गया था इंदौर में। बाद में ये इंदौर में इसको शिफ्ट कर दिया गया था, ठीक है ना, क्लियर है। और ये शिफ्ट किया गया था 1972-73 में। 46 में जबलपुर में इसकी स्थापना की गई, उसके बाद में इसको शिफ्ट किया गया था इंदौर, और ये है Madhya Pradesh बैडमिंटन एसोसिएशन, ठीक है ना। इसकी अभी करंट में ये एसोसिएशन कहाँ पर है? इंदौर में है, ठीक है। ये आपको फैक्ट जरूर याद करना है कि सबसे पहले ये जबलपुर में शुरू हुई थी, उसके बाद में इसको इंदौर में लाया गया, ठीक है। अगली जो है वो है Madhya Pradesh table tennis association. क्या है? Madhya Pradesh table association, table tennis association. इसका भी जो शुरुआत हुई थी, ठीक है ना, ये हुई थी 1957 में। इसको साफ कर लेते हैं। Madhya Pradesh table tennis association की शुरुआत ये भी जबलपुर में ही इसकी शुरुआत हुई थी। Madhya Pradesh table tennis association इसकी शुरुआत हुई थी 1957 में जबलपुर से। फिर उसके बाद में इसको इंदौर लाया गया और इसका भी जो ईयर था वो 1972-73 में इसको इंदौर शिफ्ट किया गया था, ठीक है। ये क्लियर हुआ। उसके बाद में स्पोर्ट्स एकेडमी होलकर, ठीक है ना, Madhya Pradesh Holkar cricket association, Madhya Pradesh Holkar cricket association की शुरुआत हुई थी, ये हुई थी 1941 में, ठीक है ना। और ये हुई थी इंदौर से शुरुआत, क्योंकि इंदौर मध्य ये होलकर वंश का आ, की राजधानी रहा है और इसकी शुरुआत हुई थी 1941 में और इसका नाम था Madhya Pradesh Madhya Pradesh होलकर एसोसिएशन, साफ कर देता हूं, Holkar cricket association, cricket association, ठीक है। 1941 में इसकी शुरुआत हुई थी और ये इंदौर में इसकी शुरुआत की गई थी। अगली एकेडमी है महिला हॉकी एकेडमी। महिला हॉकी एकेडमी इसकी शुरुआत हुई थी ग्वालियर से, ग्वालियर से शुरुआत हुई थी महिला हॉकी, ठीक है ना, हॉकी एकेडमी, और ये ग्वालियर से शुरुआत हुई थी और इसकी शुरुआत अभी हाल ही में 2006 में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। तो ये जितनी भी मैंने अभी स्पोर्ट्स एकेडमी के बारे में बताया, इसको हम अब दोबारा से रिवाइज भी करेंगे, ठीक है। मैंने अभी आपको Madhya Pradesh की प्रमुख Academies के बारे में बताया और उसके बाद में स्पोर्ट्स एकेडमी बताया। अब चलते हैं Madhya Pradesh की जो सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है ना, उनके बारे में हम अब जानेंगे। Madhya Pradesh में जो डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके बारे में पूरी जानकारी अब मैं आपको देने वाला हूँ। इसमें कहीं कोई डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं, कहीं कोई डाउट तो नहीं है। चलिए, Madhya Pradesh की डिफरेंट एजुकेशनल यूनिवर्सिटीज़ ये कब खोली गई और कहाँ-कहाँ पर स्थापित की गई, इसके बारे में आपको जानकारी दूँगा, क्योंकि Madhya Pradesh के Vyapam जो एग्ज़ाम कंडक्ट करता है उसमें यूनिवर्सिटीज़ के बारे में भी क्वेश्चंस ज़रूर बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा डीपली पूछा जाता है, तो इसको भी मैं पूरा का पूरा फैक्ट के साथ में आपको बताऊँगा। इसको हम साफ कर लेते हैं, उसके बाद में फिर दोबारा से इसको अपन रिवाइज भी करेंगे क्लास के अंत में। जितनी भी मैंने अभी यूनिवर्सिटीज़ आपको बताई उन सभी के बारे में अपन रिवीजन भी करेंगे। तो क्लास क्लास में आप अंत तक रहें, आखिरी तक जुड़ें, रिवीजन भी हो जाएगा आपका साथ साथ, तो रिवीजन में आपको काफ़ी कुछ याद भी हो जाएगा, ठीक है। इसको इरेज करना भी ज़रूरी है क्योंकि इतना ही बड़ा बोर्ड है मेरे पास में जिसमें कि मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ। कहीं पे कोई भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट के साथ में मेरे से पूछ सकते हैं। साथ ही साथ में मैं आपको जितने भी नए व्यूअर्स जुड़ रहे हैं उनको बोलना चाहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, और जब भी मेरी क्लास लगती है आप क्लास को शेयर भी करें, जिससे कि अन्य व्यूअर्स भी इसको देख पाएँ। आपका जो भी व्हाट्सएप ग्रुप हो या फिर फेसबुक का ग्रुप हो या फिर फेसबुक का आपका आईडी हो, there you can share my live class. तो वहाँ पे भी जितने भी व्यूअर्स होंगे who are interested to join MPGK, definitely they will join us. Okay, अगला जो है वो है Madhya Pradesh की यूनिवर्सिटीज़। इसको मैं अगले कलर से आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है ना। MP Universities, Madhya Pradesh की जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके बारे में आपको इसमें जानकारी दूंगा। तो Madhya Pradesh में जो उच्च शिक्षा विभाग है, ठीक है ना, हायर एजुकेशन है, ठीक है ना, इसका जो अधिनियम है, इसका जो लॉ है, वो लॉ कब पारित हुआ था? 1973 में। बेसिक्स बता रहा हूँ। Madhya Pradesh में हायर एजुकेशन का लॉ जो अधिनियम है Madhya Pradesh का, ठीक है ना, Madhya Pradesh विश्वविद्यालय अधिनियम बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? Madhya Pradesh विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय अधिनियम, ये 1973 में इसको पारित किया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पर अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ की यहाँ पर स्थापना की गई अलग-अलग जिलों में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Madhya Pradesh में जो फिजिकल कॉलेज है, ठीक है ना, जो कि एशिया का प्रथम कॉलेज है, उसके बारे में आपको बता रहा हूं। तो Madhya Pradesh का प्रथम physical college Laxmibai physical college, ठीक है, लक्ष्मी बाई फिजिकल फिजिकल कॉलेज, ये कहां पर है? ये है ग्वालियर में, ये ग्वालियर में स्थित है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये एशिया का पहला फिजिकल कॉलेज, यानी कि पूरे एशिया कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट है उसका ये पहला फिजिकल कॉलेज है, ये आपको याद रखना। फर्स्ट, फर्स्ट कॉलेज है ये पूरे एशिया का, सबसे पहले इसको खोला गया था, ठीक है, एशिया का सबसे पहला फिजिकल कॉलेज है, ठीक है। Madhya Pradesh में अब दूसरा जो कॉलेज है, ठीक है ना, कॉलेज और यूनिवर्सिटी दोनों के बारे में इसमें मैं आपको जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले मैं कॉलेज ही कवर कर रहा हूँ। सेकंड है Madhya Pradesh में एकमात्र डेंटिस्ट, डेंटिस्ट कॉलेज खोला गया है, वो कहाँ पर है? दंत चिकित्सा जिसे बोलते हैं हिंदी में, या फिर डेंटिस्ट कॉलेज है, ठीक है ना, डेंटिस्ट कॉलेज यह है इंदौर में। आपको सिर्फ सिटी याद रखनी है कि Madhya Pradesh में कौन सा कॉलेज कहाँ पर है। तो दंत चिकित्सा कॉलेज कहाँ पर है? ये ये इंदौर में है, ठीक है। दूसरा है कॉलेज यो यूनानी चिकित्सा, यूनानी चिकित्सा का जो कॉलेज है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्हीं पे क्वेश्चन बनते हैं। यूनानी मेडिकल कॉलेज ये सिर्फ Madhya Pradesh का एकमात्र कॉलेज है जो कि कहाँ पर, बुरहानपुर में है। बुरहानपुर जो Madhya Pradesh के दक्षिण में है, खंडवा से इसको अलग किया गया था, वहां पर स्थित है ये, ठीक है ना। Madhya Pradesh का एकमात्र, ये सिर्फ एक ही कॉलेज है जो कि Madhya Pradesh में है, यूनानी मेडिकल, ठीक है ना, यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय, ये Madhya Pradesh के बुरहानपुर में है। बुरहानपुर ये मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, खंडवा के पास में लगा हुआ ये बुरहानपुर यहाँ पर है ये, ठीक है। अब Madhya Pradesh में जो चिकित्सा मध्य कैंसर हॉस्पिटल सिर्फ एक ही Madhya Pradesh में है, वो कहाँ पर है? और इसको बोलते हैं कैंसर चिकित्सा महाविद्यालय एवं अनुसंधान केंद्र, ठीक है। यहाँ पे कैंसर रिसर्च किया जाता है, ठीक है ना। कैंसर जो कि एक बीमारी है, उस बीमारी के रिसर्च के लिए यहाँ पर अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है, ठीक है ना। कैंसर रिसर्च सेंटर ये है इंदौर में, ठीक है। ये कहाँ पर है? इंदौर में है, ठीक है। इंदौर एक संभाग भी है और इंदौर एक जिला भी है, ठीक है। क्लियर है? चलिए अब आगे चलते हैं। जितनी भी मैं बताने जा रहा हूं वो सब इंपॉर्टेंट कॉलेजेस हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान संस्थान, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये कहाँ पर स्थित है? यह है इंदौर के जो महू तहसील है वहां पर खोला गया है, ठीक है। डॉक्टर, इस पे क्वेश्चन बनते हैं इसलिए मैं ये सारी चीजें आपको यहां पर बता रहा हूं। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, ठीक है, अंबेडकर सामाजिक सोशल, ठीक है ना, सोशल साइंस का जो एकेडमी है वो यहाँ पर खोली गई है, ठीक है ना, सामाजिक विज्ञान संस्थान, ये कहाँ पर है? ये भी इंदौर के महू में है। इंदौर के महू में इसको स्थापित किया गया है। ठीक है, अब मैं आगे मैप में ही आपको यहाँ पे बाजू में हाईलाइट करूंगा क्योंकि काफी जगह यहाँ पर मैं कवर कर चुका हूं। Madhya Pradesh का एक लॉ कॉलेज कहाँ पर है? अगले कलर से बताऊंगा मैं, वो है भोपाल में। लॉ एकेडमी कहाँ पर है? लॉ एकेडमी भोपाल में खोली गई है लॉ एकेडमी। ठीक है, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। Forensic police college, forensic centre जो बनाया गया है, यहाँ पे फॉरेंसिक रिसर्च की जाती है, फॉरेंसिक एकेडमी वो है, लैब है, वो है सागर में। सागर में है यहाँ पर फॉरेंसिक लैब। ठीक है ना, यहाँ पे की जितनी भी जो जांच होती है फॉरेंसिक क्रिमिनल, उसकी जांच सागर में की जाती है। ठीक है ना, फॉरेंसिक पुलिस, पुलिस कॉलेज ये कहाँ पर है? ये सागर में स्थित है। ठीक है, Madhya Pradesh का एकमात्र जो उद्यानिकी महाविद्यालय है, उद्यानिकी महाविद्यालय ये कहाँ पर है? यह है उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है। कलर दूसरा लेता हूं। उज्जैन संभाग के अंतर्गत महू मंदसौर में। ठीक है, इसको बोलते हैं उद्यानिकी, और ये Madhya Pradesh का एक ही है, इसको आपको याद रखना है। उद्यानिकी महाविद्यालय या फिर इसको बोलते हैं कॉलेज, उद्यानिकी कॉलेज है ये Madhya Pradesh के महू में स्थित है। ठीक है, सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज Madhya Pradesh में कहाँ स्थित है? आप में से कोई बताएगा मेरे को? सबसे पुराना कॉलेज जो Madhya Pradesh में सबसे पहले बनाया गया था वो बनाया गया था ग्वालियर में। ग्वालियर में बनाया गया था और इसका नाम है गजरा राजे, गजरा राजे मेडिकल कॉलेज। गजरा राजे मेडिकल कॉलेज है और इसकी स्थापना की गई थी अंग्रेजों के समय 1946 में। 1946 में ग्वालियर में गजरा राजे मेडिकल कॉलेज की स्थापना की गई थी और ये सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज है। ठीक है ना। इसके बाद में अगला मेडिकल कॉलेज खुला, वो खुला था इंदौर में, जिसको बोलते हैं Mahatma Gandhi memorial medical college. ठीक है ना, ये खुला था इंदौर में। ठीक है, महात्मा गांधी memorial medical college, और इसकी शुरुआत हुई थी 1948 में, 1948 में इसको खोला गया था। ठीक है, इतना क्लियर हुआ आपको। उसके बाद में तीसरा मेडिकल कॉलेज जो खोला गया था वो भोपाल में खोला गया था। इसको मैं अगले कलर से आपको बताऊंगा जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना हो। अगला कॉलेज खोला गया था भोपाल में, मेडिकल कॉलेज खोला गया था, और ये था Gandhi medical college, G A N D H I Gandhi medical college, Bhopal Madhya Pradesh की राजधानी में खोला गया था, और ये 1955, 1955 में इसकी शुरुआत हुई थी। तो भोपाल में टोटल अभी कितने मेडिकल कॉलेज हैं? 6 या 7 मेडिकल कॉलेज हैं। एक सागर में भी अभी लेटेस्ट में खोला गया, 6 हैं पूरे। 2008 में सागर में मेडिकल कॉलेज खोला गया, और अगला जो मेडिकल कॉलेज जबलपुर में खोला गया था वो भी 1955 में खोला गया था। ठीक है ना, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जबलपुर, ये भी 1955 में इसकी शुरुआत हुई थी, बरबली बता रहा हूँ आपको। और फिर S N medical college Rewa, S N medical college Rewa, इसकी शुरुआत हुई थी 1964 में रीवा में। ठीक है, रीवा में शुरुआत हुई थी इसकी एस एन मेडिकल कॉलेज 1964 में। ठीक है, यहां तक पूरे पॉइंट क्लियर है आपको? ठीक है, अब बताता हूं मैं आपको और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉलेज। लगातार मेरी क्लास के साथ में आप जुड़े रहें, कहीं जाए नहीं, क्योंकि जितनी भी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी हैं इनके बारे में क्वेश्चंस Vyapam सभी एग्जाम में पूछता है। Vyapam के अभी पटवारी का एग्जाम होगा उसमें जरूर आएगा। पटवारी के एग्जाम्स के बारे में अभी भू अभिलेख तैयारी कर रहा है। टोटल चार हजार आठ सौ अड़तालीस सौ पोस्ट अभी निकालने वाला है और इसका एग्जाम होगा जुलाई में, जुलाई 2021 में ये टेंटेटिव डेट अभी डिक्लेयर की है और ये एग्ज़ाम Madhya Pradesh का peb ही कंडक्ट कराएगा। तो इसकी भी तैयारी आप लगातार चालू कर दीजिए। होपफुली ये चालू बिल्कुल एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा। और Madhya Pradesh पुलिस का एग्ज़ाम तो अभी होने वाला है कांस्टेबल का, उसका नोटिफिकेशन अभी आपको दिसंबर में मिल जाएगा। दिसंबर 24 या 25 दिसंबर से उसके फॉर्म भरना चालू हो जाएंगे, तो आप उसकी भी तैयारी शुरू कीजिए जोर जोर शोर से, क्योंकि उसमें Madhya Pradesh का जीके और इंडिया जीके और वर्ल्ड जीके पूछा जाता है। तो उसके बारे में भी पूरा का पूरा आपको मैं लाइव क्लास एमसीक्यू सीरीज भी ला रहा हूँ, तो आप उसको भी देख सकते हैं। प्लेलिस्ट से आपको वो भी पूरी मिल जाएगी। ठीक है, और साथ ही साथ में अभी प्रेरी, जेल प्रेरी का एग्जाम जो कि अभी पोस्टपोन्ड हुआ है, वो भी अभी फिर से उसकी नई डेट डिक्लेयर होगी, तो आप उसकी भी तैयारी करो, क्योंकि उसमें भी ये पूरा का पूरा Madhya Pradesh का जीके, इंडिया का पूरा जीके और वर्ल्ड का current affairs पूछा जाता है। और लोकल बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हल्के फुल्के क्वेश्चन होते हैं, तो आसानी से आप जो मैं बता रहा हूँ इसको आप अगर रिवाइज कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो इजीली आप जितना भी जीके पार्ट है वो कंप्लीट कर पाएंगे। ठीक है, Madhya Pradesh में टोटल सात जो आयुर्वेदिक, ठीक है ना, आयुर्वेदिक कॉलेज कितने हैं Madhya Pradesh में टोटल? सात। Madhya Pradesh में सात आयुर्वेदिक कॉलेज हैं, ये आपको याद रखना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितने भी मैं बता रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ऐसे ही याद रखना है। सात महाविद्यालय हैं जो कि आयुर्वेदिक के हैं, कहाँ कहाँ पर हैं ये मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है ना। इस पे किस, किसी पे भी पूछा जा सकता है। एक तो भोपाल में है, भोपाल में खुशीलाल आयुर्वेदिक महाविद्यालय, ठीक है। दूसरा है ग्वालियर में, तीसरा है जबलपुर में, चौथा है रीवा में, पांचवा इंदौर, छठवां है उज्जैन में और सातवां बुरहानपुर। तो ये सात मेडिकल आयुर्वेदिक महाविद्यालय Madhya Pradesh में है। ठीक है, ये क्लियर हो गया आपको। अगला जो पॉइंट है वो है कृषि, कृषि जो इंजीनियरिंग कॉलेज है, कृषि अभियांत्रिक महाविद्यालय, इस पर क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए इसको आपको याद रखना है। अगला है एग्रीकल्चर कॉलेज, ठीक है ना। एग्रीकल्चर जो कॉलेज है ये कहाँ पर है? ये है जबलपुर में, जबलपुर में स्थित है और इसको बोलते हैं एग्रीकल्चर कृषि अभियांत्रिक यानी एग्री इंजीनियरिंग कॉलेज। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं, कृषि अभियांत्रिक महाविद्यालय ये जबलपुर में स्थापित किया गया है।
Total agriculture college Madhya Pradesh में कितने हैं? Madhya Pradesh में टोटल जो एग्रीकल्चर कॉलेज की संख्या है वो है दस। ठीक है ना, इसको मैं साफ कर लेता हूँ, यहाँ पर ही मैं आपको बताऊंगा। Madhya Pradesh में टोटल जो एग्रीकल एग्रीकल्चर कॉलेज हैं, कृषि महाविद्यालयों की संख्या है वो दस है। सारे नए विद्यार्थी मेरे स्टडी Concept चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। रेगुलर मैं लाइव क्लास लेके आ रहा हूँ, इसमें अगर आपको कहीं पे भी कोई कंफ्यूजन है you can ask by the comment. चलिए, दस कृषि कॉलेज है यहाँ पर, ये आपको क्लियर रहना चाहिए। कृषि महाविद्यालय कितने? दस कृषि महाविद्यालय हैं Madhya Pradesh में टोटल। ठीक है, अगला जो पॉइंट है वो है जो हरि सिंह गौर महाविद्यालय, डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी जिसे बोल सकते हैं, विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर जो यूनिवर्सिटी है, ये अब 2006 से 2006 से इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी घोषित कर दिया गया है। ये आपको ध्यान रखना चाहिए। पहले ये नॉर्मल थी, फिर बाद में इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा प्राप्त हो गया। ठीक है ना, जिसको हिंदी में बोलते हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय, केंद्रीय यूनिवर्सिटी या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी बोलते हैं। ये 2006 में सेंट्रल यूनिवर्सिटी घोषित कर दी गई डॉक्टर हरि सिंह गौर। ये कहाँ पर है? यह है सागर में। ठीक है, आदिवासियों की शोध के लिए, ठीक है, एक विश्वविद्यालय ओपन हुआ है। ये कहाँ पर हुआ है? ये हुआ है अमरकंटक में। इस पे क्वेश्चन बनता है, ये आप याद रखना, अमरकंटक अनूपपुर में ये ओपन हुआ है और ये आदिवासियों के लिए है। आदिवासी जो लोग हैं, आदिवासियों पर यहाँ पर रिसर्च किया जाता है। ठीक है ना, उस पर खोला गया है ये।
और इसका नाम क्या है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय। ठीक है, क्या नाम है इसका? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय। अगर कहीं कहीं पे भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट से मेरे से पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा। ठीक है, इसका नाम क्या है? इंदिरा गांधी नेशनल आदिवासी यूनिवर्सिटी, इंग्लिश में बोलेंगे नेशनल आदिवासी यूनिवर्सिटी। ठीक है, mppsc प्री कब तक होगा? स्मृति जी, प्री का नोटिफिकेशन हो सकता है मार्च, फरवरी या मार्च में आपको मिल जाए, क्योंकि अभी एमपीएस MPPSC मेंस जो कि 2018 में कंडक्ट, 2019 में जो कंडक्ट हुआ था उसका भी अभी मेन नहीं हो पाया, क्योंकि कोरोना जो कोविड चल रहा है उस कारण से। तो होपफुली इसका जो नोटिफिकेशन है ये अभी 9 दिसंबर को जो हेयरिंग होने वाली है उसमें प्री के बाद में जो मेंस होने वाला था उसके बारे में पूरा क्लियर होगा और उसका डिसीजन आ जाएगा। देन उसके बाद में उसी के साथ में इसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलेगा। तो आप MPPSC प्री की तैयारी करते रहें, ठीक है ना, क्योंकि 2019 का मेंस होगा, उसके बाद में 2020 का प्री होगा, ठीक है ना, उसके बाद में फिर अगला 2021 का भी प्री अगले 6 महीने में आ जाएगा, ठीक है ना। अगले जो 6 मंथ हैं, 6 मंथ में इसका भी नोटिफिकेशन आ जाएगा 2021 में। तो लगातार मार्च के बाद में, ठीक है ना, हो सकता है अक्टूबर या नवंबर तक या सितंबर तक 2021 की MPPSC प्री का भी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि हर साल MPPSC प्री होती है और हर साल उसमें रिक्रूटमेंट होता है। तो दोनों लगातार होंगे, तो इसकी भी आप तैयारी लगातार करते रहें। कभी भी ये एग्जाम्स का नोटिफिकेशन आपको आ सकता है, सभी विद्यार्थियों को मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए, बाकी कांस्टेबल का तो अभी एग्जाम होने ही वाला है, जो भी कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है वो भी लगातार अपनी स्टडी करता रहे। और जेल प्रहरी का एग्जाम भी अभी कंडक्ट होने वाला है, उसका भी फिर से एडमिट कार्ड रिलीज हो रहे हैं। पटवारी का 2021 जुलाई में उसका भी एग्जाम होगा, उसकी भी 4800 पोस्ट हैं, मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है।
संगीत विश्वविद्यालय, मैंने आपको एक संगीत एकेडमी के बारे में बताया था, संगीत विश्वविद्यालय ग्वालियर में खोला गया है एक, ठीक है ना, इसके बारे में भी क्लियर होना चाहिए। संगीत विश्वविद्यालय ये कहाँ पर है? ग्वालियर में है, ठीक है। ग्वालियर में इसकी स्थापना की गई थी, ये की गई थी 2006 में, 2006 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। आइए बताता हूँ जितने भी कृषि कॉलेज हैं उनकी लिस्ट आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। जो एग्रीकल्चर कॉलेज हैं वो कहाँ कहाँ पर, जो छह मैंने बताए थे वो कहाँ कहाँ पर स्थापित हैं, ठीक है। टोटल कितने, दस बताए थे मैंने, है ना। अभी तक टोटल कितने, दस कृषि महाविद्यालय हैं और दसों की यहाँ पर मैं आपको वर्बली भी बताऊंगा और यहाँ पर एक्सप्लेन भी कर दूंगा, ठीक है। तो पहला जो कॉलेज है वो कौन सा है? जवाहरलाल नेहरू कृषि महाविद्यालय, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू एग्रीकल्चर कॉलेज, ये कहाँ पर है? ये है जबलपुर में। देखिए इसमें क्वेश्चन बनते हैं इसलिए मैं आपको पूरा बताऊंगा। जबलपुर में है ये। और दूसरा जो कॉलेज है वो है इंदौर में, ठीक है ना। तीसरा कॉलेज कहाँ है? तीसरा कॉलेज है ग्वालियर में, मैंने आपको बताया था अभी। एक एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर कॉलेज कहाँ पे है? ग्वालियर में है। चौथा, चौथा जो एग्रीकल्चर कॉलेज है वो सीहोर में है, ठीक है ना। पांचवा मंदसौर में, जो कि मैंने आपको बता चुका हूं, मंदसौर में है। छठवां एग्रीकल्चर कॉलेज रीवा में है, मैंने आपको बता चुका हूं अभी। और सातवां खंडवा में है।
आठवां विदिशा गंज बासोदा तहसील, ठीक है ना, इसको विदिशा ही बोल सकते हैं। विदिशा की जो गंज बासोदा तहसील है वहां पर स्थित है ये। नौवा इंजीनियरिंग कॉलेज जिसको बोलते हैं उद्यानिकी अभियांत्रिकी महाविद्यालय, वो भी एग्रीकल्चर पर ही है, वो मैं आपको बता चुका हूँ, मंदसौर में है। और अगला जो है वो है पावरखेड़ा होशंगाबाद। तो इस तरीके से टोटल मैंने दस बता दिया आपको। दसवां जो है वो है पावरखेड़ा, पावरखेड़ा होशंगाबाद, वहां पर स्थित है। ठीक है, ये क्लियर हो गया। इसमें कोई डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट करके पूछें। चलिए अब रिवीजन कर लेते हैं। जितने भी मैंने college, universities, academy, sports academies के बारे में आपको बताया, उन सभी पर एक बार पर्टिकुलर जिले पर पॉइंट आउट करके अपन रिवीजन कर लेते हैं, फिर इस क्लास को अपन वाइंड अप करते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट जितनी भी Academies थे उसके बारे में मैंने आपको जानकारी पूरी दे दी है। रिवीजन में आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कौन सी एकेडमी कहाँ पर है, जो कि मैंने आपको पहले क्लास में पूछ चुका हूँ। ठीक है, थोड़ा सा इसको साफ कर लेते हैं। चलिए मैप तो पूरा साफ हो ही गया है। चलिए, सतना, सतना में कौन सी यूनिवर्सिटी है बताएगा कोई? सतना के मैहर में, मैहर में है अलाउद्दीन खां एकेडमी। अलाउद्दीन खां संगीत जो एकेडमी है वो सतना में है और इसको Madhya Pradesh की संगीत की राजधानी भी कहते हैं। ठीक है ना, और ये इंपॉर्टेंट ही मैं यहाँ पे हाईलाइट करूंगा, ठीक है, ज़्यादा नहीं पूछूंगा मैं, जिसको कि आपको एग्जाम में बनते हैं क्वेश्चन। और अगली जो इंपॉर्टेंट एकेडमी है वो है कालिदास, कालिदास जो एकेडमी है वो कहाँ पर है? वो उज्जैन में है, ठीक है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी कालिदास एकेडमी की? शुरुआत 1977 में हुई थी। इसी तरीके से अलाउद्दीन जो संगीत एकेडमी है इसकी शुरुआत कब हुई थी? ये हुई थी 1979 में, ठीक है, क्लियर है। और बाकी की एकेडमी मैंने आपको बता दिया है। मध्य प्रदेश जो संस्कृत एकेडमी है ये भी भोपाल में है। मध्य प्रदेश तुलसी एकेडमी ये भी भोपाल में है, ठीक है। और मध्य प्रदेश आद-, आदिवासी कला परिषद ये भी भोपाल में ही स्थित है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट जी जो दोनों हैं इस पे क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इस पे आपको याद करना, इन्हीं का मैं रिवीजन करा रहा हूं अभी। आप चलते हैं अपन मध्य प्रदेश के जितने भी कॉलेजेस हैं, ठीक है ना। ग्वालियर में कौन सा कॉलेज है? ग्वालियर में है एशिया का सबसे पहला college Rani Laxmibai, Rani Laxmibai physical college, ये ग्वालियर में है, ठीक है। फिजिकल कॉलेज ये ग्वालियर में है। इंदौर में जो है ये है इंदौर, यहाँ पर डेंटिस्ट कॉलेज है जो कि मध्य प्रदेश का पहला एकमात्र डेंटिस्ट कॉलेज इंदौर में है, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट है वो है यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय, ये कहाँ पर है? ये बुरहानपुर में है, ठीक है ना। सिर्फ मैं जिले पर ही हाईलाइट करूंगा क्योंकि बाद में पूरा का पूरा यहाँ पर लिख जाता है तो फिर इरेज करना पड़ता है। तो यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय जो कि बुरहानपुर में है, क्लियर है। कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये इंदौर में है, ठीक है ना। अनुसंधान केंद्र जो कि मध्य प्रदेश का एकमात्र कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट इंदौर में स्थापित किया गया है, ठीक है। बाबा साहब अंबेडकर राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान संस्थान जो कि ये भी इंदौर में, इंदौर के कहाँ पर है ये? महू में, ये आपको याद होना चाहिए, महू में इसको खोला गया है, ठीक है। फॉरेंसिक पुल-, पुलिस फॉरेंसिक कॉलेज ये कहाँ पर है? सागर में है। यहाँ पे कि जो फॉरेंसिक, अ, जांच होती है, टेस्ट होते हैं, अ, क्रिमिनल्स जितने भी, उसकी टेस्टिंग यहाँ पर की जाती है, ठीक है। और मध्य प्रदेश का एकमात्र जो उद्यानिकी महाविद्यालय है, ये मैंने अभी अब भी आपको बताया था, वो कहाँ पर है? मंदसौर में है। मंदसौर, यहाँ पर मध्य प्रदेश का एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय स्थापित किया गया है, ठीक है।
Madhya Pradesh का सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज ग्वालियर में है, गजरा राजे मेडिकल कॉलेज, जो कि कब खोला गया था? 1946 में, सबसे पुराना। और टोटल Madhya Pradesh में कितने मेडिकल कॉलेज हैं जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज कहलाते हैं? वो है total 6 medical college. Gwalior medical college, Indore में, इंदौर का ग्वालियर का जो मेडिकल कॉलेज है उसका नाम है गजरा राजे चिकित्सा महाविद्यालय या फिर गजरा राजे मेडिकल कॉलेज। इंदौर का जो है Mahatma Gandhi memorial medical college. इसी तरीके से भोपाल में है जीएमसी बोलते हैं जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में गांधी मेडिकल कॉलेज। फिर जबलपुर में है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के नाम से। फिर रीवा में है एसएन मेडिकल कॉलेज के नाम से है। और अगला जो मेडिकल कॉलेज लेटेस्ट खुला है 2008 में, वो सागर में खुला है। सागर की यूनिवर्सिटी, इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी घोषित किया गया है, जो कि एच एस गौर यूनिवर्सिटी है। 2006 में इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी बना दिया गया, ये मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। रिवीजन चल रहा है ये पूरा। Madhya Pradesh में टोटल अभी कितने एग्रीकल्चर कॉलेज हैं? 10 एग्रीकल्चर कॉलेज हैं। कृषि महाविद्यालय कितने टोटल? 10, ठीक है। Madhya Pradesh की सबसे पहले क्रिकेट एकेडमी कहाँ खोली गई थी? रिवीजन बता रहा हूं मैं। सबसे पहले क्रिकेट एकेडमी, इसका नाम था पारसी, पारसी क्रिकेट एकेडमी खोली गई थी और ये खोली गई थी 1890 में। सबसे पहले यहाँ पर क्रिकेट खेला गया था, ठीक है ना, पारसियों द्वारा शुरू किया गया था। और उसके बाद में इसका नाम बाद में बदलकर Madhya Pradesh क्रिकेट एकेडमी के नाम पर रख दिया गया, ठीक है। उसके बाद में इंदौर में ही, इंदौर में ही होलकर क्रिकेट एकेडमी का भी शुरुआत हुआ था, होलकर वंश ने इसकी शुरुआत की थी, ठीक है। उसके बाद में क्या, बैडमिंटन एसोसिएशन, सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी जबलपुर से। जबलपुर से 1946 में इसकी शुरुआत हुई थी। इसी तरीके से टेबल टेनिस की शुरुआत हुई थी 1957 में एसोसिएशन की। उसके बाद में ये एकेडमी इसकी शिफ्ट कर दी गई थी जबलपुर, ठीक है ना, कब? 1972-73 में, ठीक है ना। दोनों Madhya Pradesh table tennis association, Madhya Pradesh badminton association, इन दोनों की एकेडमी इंदौर में ट्रांसफर कर दी गई थी और इनकी शुरुआत अलग-अलग हुई थी। सबसे पहले बैडमिंटन एसोसिएशन की शुरुआत हुई थी 1946 में, फिर 1957 में टेबल टेनिस एसोसिएशन की शुरुआत हुई थी जबलपुर में, ठीक है ना, वो भी 1957 में। फिर दोनों की एकेडमी जबलपुर ट्रांसफर कर दी गई, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो ये रिवीजन मैंने काफ़ी कुछ कर दिया है। अच्छा, Madhya Pradesh में जो अ, आदिवासी कॉलेज खोला गया है, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय आदिवासी कॉलेज ये कहाँ खोला गया है? अमरकंटक में। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखना आप, है ना। अमरकंटक कहाँ पे है? अनूपपुर में है ये अमरकंटक, यहाँ खोला गया है ये। और इसका नाम क्या है? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय। यहाँ पर आदिवासियों पर क्या रिसर्च किया जाता है, शोध किया जाता है इस पर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से मैंने मैक्सिमम जो इम्पोर्टेंट Academies, Universities और स्पोर्ट्स एकेडमी थी, उन सभी के बारे में मैंने अभी दोबारा से रिवीजन आपको करवा दिया, ठीक है ना। बाकी जो भी हैं आप कमेंट्स करके दोबारा पूछ सकते हैं, मैं कमेंट्स में ही आपको उसका जवाब दे दूंगा। तो इस क्लास को मैं यहीं वाइंड अप करता हूँ, ठीक है। अगली क्लास फिर लेंगे हम और उसमें मैं बताऊंगा Madhya Pradesh की प्रमुख फसलों के ऊपर, Madhya Pradesh में जो कृषि फसलें कौन-कौन सी होती हैं उन सभी के बारे में आपको जानकारी अगली लाइव क्लास में लूंगा। लेकिन सभी से मैं कहना चाहूँगा कि मैक्सिमम लाइव मैक्सिमम जो Madhya Pradesh की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो सभी विद्यार्थी मेरी लाइव क्लास के साथ में जुड़ें, और जो जुड़ता है वो मेरी लाइव क्लास के लिंक को शेयर करें, जिससे कि अन्य लोग भी जुड़ पाएँ। आपके पास में जो भी व्हाट्सएप ग्रुप है या फिर फेसबुक ग्रुप है, there you can share it. तो जो भी व्यक्ति इसमें कनेक्टेड होगा आपके साथ में और जिसको पढ़ना है वो मेरी लाइव क्लास के साथ में जुड़ेगा। तो thank you so much to join my live class. अगली क्लास Madhya Pradesh की फसलों के ऊपर होगी और Madhya Pradesh में कहाँ पर कौन-कौन सी फसलें ली जाती हैं उसके बारे में मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा। और साथ ही साथ में मैं आपको कहना चाहूँगा मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करते हुए जाएं, जिससे कि आपको आने वाली जितनी भी लाइव क्लास हैं और वीडियोज हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको मिलेंगे, ठीक है। Thank you so much to join my class.